हेलो फ्रेंड्स, Vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश जूनियर शिक्षक भर्ती से संबंधित जो हमारी NCERT की बुक चल रही है सोशल साइंस की सिक्स टू एट, ठीक है, छः से आठ तक की जो बुक चल रही है उसमें हम लोग हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी के क्लासेस यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। इसमें हम लोगों के देखिए हिस्ट्री में दो पार्ट हो चुके हैं सिक्स क्लास के, और ज्योग्राफी में भी आपके सिक्स क्लास के दो पार्ट हो चुके हैं, और जो पॉलिटी है उसमें सिक्स क्लास में कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ। उसमें सेवेंथ क्लास का पहला पार्ट हो चुका है और सिक्स क्लास में भी पहला पार्ट मैंने कर दिया था, फिर मैंने पूरी बुक देखी तो उसमें पॉलिटी में मुझे कुछ भी खास नहीं लगा, इसलिए मैंने सेवेंथ क्लास भी स्टार्ट कर दिया। सेवेंथ क्लास स्टार्ट कर दिया क्योंकि फालतू में मैं वीडियो बनाना चाहूँ तो उस पर बना सकता हूँ, लेकिन उससे आप लोगों को कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसीलिए मैंने सेवेंथ का स्टार्ट कर दिया उसमें, ठीक है। और जो सिक्स क्लास की जो हिस्ट्री और ज्योग्राफी ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आज की वीडियो में हम लोग हिस्ट्री में तीसरा पार्ट पढ़ेंगे और ये पांचवा और छठा लेसन इसमें है, ठीक है। इसमें देखिए आपका छठी शताब्दी ईसा पूर्व का भारत है और जो छठा लेसन है वो महाजनपद, महाजनपद से संबंधित है, ठीक है। इसमें और जो पांचवा लेसन इसमें बौद्ध, बौद्ध धर्म, जैन धर्म आदि चीज़ों से संबंधित आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको इसमें मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या क्या चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है। तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें सिर्फ उसी को हम लोग पढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कोई खास ऐसी चीज़ नहीं है जिससे क्वेश्चन बन सके आपका। अब यहाँ से देखिए, वर्धमान महावीर, महावीर स्वामी के वहाँ, ठीक है। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर या महापुरुष कह सकते हो, ठीक है। तो जो महावीर स्वामी हैं ये चौबीसवें तीर्थंकर हैं, किसके? जैन धर्म के। और पहले कौन थे? ऋषभ देव, ठीक है, ऋषभ देव। और चौबीसवें कौन है? महावीर स्वामी, ठीक है। तो ये चीज आप लोग याद रखिए। इनके बचपन का नाम वर्धमान था। इनका जन्म एक राज परिवार में वैशाली, जो वर्तमान में बिहार राज्य में है, के निकट कब हुआ था ये डेट भी आपको मतलब ये पता होनी चाहिए, ईयर 540 ईसा पूर्व, ठीक है। सत्य और शांति की खोज में इन्होंने कठोर तप करने का मार्ग अपनाया 30 वर्ष की अवस्था में। तो 30 वर्ष ये भी आपको पता होना चाहिए, कभी-कभी बहुत छोटी चीजें पूछ लेते हैं। घर छोड़कर कठिन तपस्या की और अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर लेने के कारण वे महावीर और जिन अर्थात विजेता कहलाए। अब देखिए अगर क्वेश्चन इस प्रकार आ जाए कि जिन का क्या अर्थ होता है, तो जिन का अर्थ होता है विजेता। स्वयं ज्ञान प्राप्त करने के बाद दूसरों की भलाई के लिए उन्होंने अपने सिद्धांतों का प्रचार प्राकृत भाषा में किया। तो जैन धर्म का जो प्रचार है महावीर स्वामी जी ने प्राकृत भाषा में किया था, ठीक है। तो इतनी चीजें यहाँ पर इंपॉर्टेंट थी जो जिससे क्वेश्चन बन सके सिर्फ उसी को पढ़ेंगे। अब देखिए जीवन के विकास के लिए इन्होंने मन, वचन और कर्म से शुद्ध रहकर तीन बातों को मानने पर विशेष बल दिया। सही बातों में विश्वास, सही बातों को ठीक से समझना, उचित कर्म, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जैन धर्म में इन्हें त्रिरत्न कहा जाता है। तो ये तीन र-, तीन त्रिरत्न भी आपको पता होने चाहिए। बाई चांस पूछ दिया जाए कि इनमें से कौन सा त्रिरत्न में नहीं आता है या कौन सा त्रिरत्न में आता है, ठीक है। तो त्रिनत-, त्रिरत्न क्या है? सही बातों पे विश्वास, सही बातों को ठीक से समझना और उचित कर्म।
अब पंच महाव्रत, महाव्रतों को देख लेते हैं, पांच महाव्रतों को, ठीक है। इसमें क्या है, जीवों को ना मारना, सच बोलना, चोरी ना करना, अनुचित धन ना जुटाना, इंद्रियों को वश में रखना, ये पांच महाव्रत हैं, ठीक है। इनको, ये जैन धर्म से संबंधित पांच महाव्रत हैं, इनको भी आप लोग पता होना चाहिए, अक्सर इनसे क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे देखते हैं। अब देखिए महावीर स्वामी के निर्वाण के, मतलब जब उनकी मृत्यु हुई थी, निर्वाण मृत्यु से संबंधित, ठीक है, के लगभग दो शताब्दियों बाद उनके जैन अनुयायी दो संप्रदाय में बैठ गए थे। दो संप्रदाय मतलब एक पहला था श्वेतांबर, जो सफेद कपड़े पहनता है, अंबर मतलब होता है कपड़ा, ठीक है, श्वेत अंबर मतलब सफेद कपड़ा, सफेद कपड़े पहनने वाले, और दिगंबर मतलब निर्वस्त्र, निवस्त्र, निर्वस्त्र रहने वाले, जो बिना वस्त्रों के। दिगंबर का मतलब दिग मतलब दिशाएं और अंबर मतलब वस्त्र, जिन जो लोग अपने दिशाओं को ही अपना अंबर मानते हैं वो उनको कहते हैं दिगंबर, ठीक है। हिंदी में संधि विच्छेद इसका करें तो दिग प्लस अंबर होगा, ठीक है। तो निर्वस्त्र रहने वालों को दिगंबर कहा गया, ठीक। अब गौतम बुद्ध जी के बारे में देख लेते हैं। अभी तो ये स्टार्टिंग है, जितना अभी आगे ईयर्थ क्लास की पढ़ेंगे तो और अच्छी चीज़ें आपको इसमें मिलेंगी, ठीक। अब देखिए महात्मा बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक थे, ठीक है। इनका जन्म ईसा से पाँच वर्ष पूर्व नेपाल में कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी नामक स्थान में हुआ था, ठीक है। तो जन्म जन्म ईसा से पाँच वर्ष पूर्व, और ये कब हुए थे? ईसा से 540 वर्ष पूर्व, ठीक है। तो ये जो जैन धर्म है वो पहले आया था, ठीक है। जितना कम होगा उतना ही ज़्यादा मतलब पीछे होगा समय, ठीक है। ईसा पूर्व लिखा है, ठीक। तो जैन धर्म जो है वो बौद्ध धर्म से पहले आया था, ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी पड़ेगी, इससे संबंधित क्वेश्चन बन जाते हैं। अब देखिए कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी में इन, इनका मतलब जन्म हुआ था। पिता शुद्धोदन शाक्य गणराज्य के राजा थे। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था, ठीक। आगे देखते हैं, उन्होंने मध्यम मार्ग, बीच का रास्ता अपनाने की शिक्षा दी, जिसका अर्थ होता है ना तो विलासता और ना ही अधिक कठोर तप। गौतम बुद्ध ने चार चार आर्य सत्य को माना। तो पहला कौन सा था? दुख है। दूसरा है दुख का कारण भी है। तीसरा है दुख दूर करने का उपाय भी है। चौथा है दुखों के दूर करने का उपाय अष्टांगिक मार्ग है, ठीक है। तो ये चार आर्य सत्य हैं, ये आपको पता होना चाहिए। दुख है, फिर दुख का कारण है, फिर दुख दूर करने का उपाय है, और बाद में दुखों को दूर करने का उपाय अष्टांगिक मार्ग है। अब ये अष्टांगिक मार्ग सरल मानवता पूर्ण व्यवहार के नियम है। अब देखिए अष्टांगिक मार्ग क्या है? जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए सही सोच होना चाहिए, सही बात और कार्य करना चाहिए, सत्य बोलना, अच्छा कार्य करना, अच्छे कार्य द्वारा जीविका अर्जित करना, मानसिक और नैतिक उन्नति के लिए प्रयास करना, अपने कार्य व्यवहार पर हमेशा नजर रखना, ज्ञान प्राप्ति के लिए ध्यान केंद्रित करना। तो ये अष्टांगिक मार्ग है इनके, ठीक है। अब देखिए ठीक, जो इंपॉर्टेंट चीजें सिर्फ उन्हें देखते हैं। गौतम बुद्ध के निर्वाण के कुछ शताब्दियों बाद उनके बौद्ध अनुयायी दो संप्रदायों में बट गए। तो बौद्ध धर्म भी दो संप्रदायों में बट गया था, एक हीनयान जो कट्टरपंथी है और एक महायान जो उदारवादी है। ठीक है, हीनयान और महायान का आपको देखिए यहाँ पे इसका अर्थ भी पता चल गया। और भी जानिए, इसको जान लेते हैं। भारत की अहिंसावादी छवि इन्हीं के कारण हुई है। इन धर्मों के आने से शाकाहारी संस्कृति को बढ़ावा मिला है। ठीक, बुद्ध के पूर्व जन्म से संबंधित जातक एवं हितोपदेश ने कहानियों के माध्यम से उपदेशों को सरल भाव से लोगों तक पहुंचाया था। तो बुद्ध के पूर्व जन्म से संबंधित क्या है? जातक कथाएं। ठीक है, ये क्वेश्चन काफी पूछा भी जा चुका है। पूर्व जन्म से संबंधित किसमें है? जातक कथाओं में। राष्ट्र ध्वज के मध्य में बना बौद्ध प्रतीक धर्मचक्र प्रवर्तन है। ठीक है, जो चक्र बना है वो क्या है? धर्मचक्र परिवर्तन। अब देखिए लेसन सिक्स, महाजनपद की ओर। इसमें देखिए बस इतना ही देखना है। लगभग 600 ईसा पूर्व में महाजनपदों का विकास हुआ था, 600 ईसा पूर्व में। ठीक, 600 ईसा पूर्व में 16 महाजनपद थे। इन महाजनपदों में से 14 में राजतंत्र था, मतलब राजाओं का तंत्र था, और दो में गणतंत्र था। ठीक, अब आगे देखते हैं जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं। 16 महाजनपदों में से निम्नांकित चार प्रमुख महाजनपद, तो चार कौन कौन से इंपॉर्टेंट थे? मगध जो गया और मुंगेर का इस समय वर्तमान में है, ठीक है। कोसल जो फैजाबाद अयोध्या है वर्तमान में, अयोध्या, ठीक है, अब तो नाम बदल दिया दिया गया, फैजाबाद नहीं अयोध्या यहाँ पे होना चाहिए। वत्स मतलब इलाहाबाद प्रयागराज, अवंती मतलब मालवा, तो ठीक है, ये चार इंपॉर्टेंट है। अब आगे देखते हैं मगध साम्राज्य में। देखिए मगध साम्राज्य में जो इंपॉर्टेंट चीज है वो यहाँ पर है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में नंदों के साम्राज्य की स्थापना तक मगध में क्रमशः तीन राजवंशों का शासन हुआ। ठीक है, मतलब जो मगध नंद वंश जब आया था उससे पहले मगध में तीन राजवंशों का शासन हुआ था। पहला हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश, मतलब टोटल तीन यहाँ पर हुए। ठीक, और घनानंद, नंद वंश का जो अंतिम शासक था वो कौन था? घनानंद। ठीक है, अंतिम शासक घनानंद था इसे, जिसके समय में सिकंदर भारत आया था। तो सिकंदर किसके समय में भारत आया था? घनानंद के, या फिर आप चंद्रगुप्त मौर्य के समय भी कह सकते हैं, क्योंकि घनानंद को चंद्रगुप्त मौर्य ने ही हराया था। ठीक है, सिकंदर और पूर्व में युद्ध हुआ था, ये कहानी है, इसको कोई फायदा नहीं, आगे इससे संबंधित इंपॉर्टेंट चीजें होंगी, आगे सिक्स ईयर्थ नाइन्थ टेंथ पढ़ेंगे तो उसमें सारी चीजें मिल जाएंगी। उन दिनों यूरोप महाद्वीप के यूनान देश में मैसिडोनिया नामक एक राज्य था, तो मैसिडोनिया का ही था सिकंदर। ठीक, कहाँ का था? मैसिडोनिया का। अब देखिए सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव, इसमें काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। सिकंदर ने भारत पर 326 ईसा पूर्व में आक्रमण किया था। कब किया था? 326 ईसा पूर्व। ये डेट आपको पता होनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट काफी ज्यादा है। सिकंदर के भारतीय आक्रमण के विवरण से भारतीय इतिहास की तिथि निर्धारण में सहायता मिलती है।
सिकंदर के आक्रमण ने भारत के द्वार यूनानी संपर्क और प्रभावों के लिए खोल दिए थे। इस घटना के बाद विदेशों से घनिष्ठ व्यापारिक और सांस्कृतिक संबंध हो गए थे। ठीक है, तो ये तो बस हो गया। मगध राज्य के राज्य के वंश, हर्यक वंश, सबकी डेट आप लोग लिख सकते हैं और ये आपको पता होनी चाहिए। 544 से चार सौ बानवे ईसा पूर्व हर्यक वंश रहा। उसके बाद आया है शिशुनाग वंश, चार सौ बानवे से तीन सौ चौवालीस ईसा पूर्व। फिर आया नंद वंश, तीन सौ चौवालीस से तीन सौ तेईस ईसा पूर्व, और इसके बाद आया था मौर्य वंश। ठीक है, तो इस तरीके से ये दोनों चैप्टर हैं, ये आपके कंप्लीट हो गए हैं। ठीक है, दोनों फिफ्थ और सिक्स। एक अच्छा छेकी चल रही है, इसीलिए थोड़ा सा आपको नॉर्मल लग रहा होगा, और जितना ही बढ़ते जाएंगे इसमें आपके क्वेश्चन बनते जाएंगे। उम्मीद है इसमें भी आपको समझ में आ रहा होगा कि क्वेश्चन लगभग आठ दस से बारह आपके क्वेश्चंस बन रहे हैं। अगर यही मान लीजिए अगर लगभग अस्सी आपके लेसन्स हैं, तो अगर चालीस पीडीएफ मतलब वीडियोस भी मान लीजिए और चालीस के हिसाब से दस दस क्वेश्चन भी रख ले तो चार सौ क्वेश्चन इसमें बन सकते हैं। आने आपके सिर्फ पचास क्वेश्चन हैं। ठीक है, पचास में भी तीस क्वेश्चन हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी से ज़्यादा से ज़्यादा आ सकते हैं। ठीक है, तो इसका, इसकी जो इम्पोर्टेंस है उसको आप लोग ज़रूर समझिए। ठीक है, तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।